Hello friends, welcome to MathisEasy. यदि five x minus seven upon three plus two equal four x minus three upon four plus four x है तो एट एक्स प्लस फाइव का मान बताइए। तो दोस्तों ये देखने में तो बहुत ही लंबा है, लेकिन इसका सलूशन ना बहुत ही आसान है। तो चलिए देखते हैं सलूशन कैसे निकालते हैं इसका। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना। इसके लिए हम क्या करेंगे कि इसे हमें सिंप्लीफाई करेंगे, ठीक है, और यहाँ से हम x की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। उसके बाद हम एट एक्स प्लस फाइव में पुट कर देंगे x की वैल्यू को और हमें इसका मान मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं कितना आसान है ये। तो देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, ये फ्रैक्शन में है, देखिए फाइव एक्स माइनस सेवन बटे थ्री प्लस टू है, तो इसको हमें पहले अलग अलग जोड़ लेंगे, ठीक है। तो फ्रैक्शन के जोड़ को हम कैसे करते हैं, एलसीएम लेते हैं। तो यहाँ पे एलसीएम क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए टू है, तो टू के अपान में क्या होता है, वन होता है, ठीक। वन और थ्री का एलसीएम क्या हो जाएगा, थ्री। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे थ्री। अब देखिए थ्री से थ्री में भाग करेंगे, एक बार जाएगा, ठीक है, एक का गुणा कर लेंगे, तो यहाँ पे फाइव एक्स माइनस सेवन और टू के नीचे डिनोमिनेटर में क्या है, वन है, वन से भाग करेंगे तीन बार जाएगा, तो यहाँ पे प्लस और तीन का गुणा दो में करेंगे तो छः हो जाएगा, ठीक। इसके बाद बराबर लगाएंगे। अब यहाँ भी ऐसा ही करना है, यहाँ पे देखिए फोर है, यहाँ पे इसके डिनोमिनेटर में वन है, तो यहाँ पर भी हम क्या करेंगे कि इसका एलसीएम लेंगे, तो एलसीएम क्या हो जाएगा, फोर। फोर से भाग करेंगे, फोर में वन बार जाएगा, वन का गुणा करेंगे फोर एक्स माइनस थ्री में तो यही आएगा फोर एक्स माइनस थ्री, अब प्लस साइन है इसके बाद, और वन का भाग करेंगे जब फोर में तो फोर टाइम जाएगा, फोर टाइम का यहाँ पे गुणा कर दीजिए तो फोर फोर जा सिक्सटीन और एक्स हो गया, ठीक है। अब इसको हम सिंप्लीफाई कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पे जब हो जाएगा तो फाइव एक्स माइनस वन हो जाएगा, देखिए माइनस सेवन और ये सिक्स है तो माइनस वन हो गया, बटे में थ्री हो गया, फिर बराबर। अब यहाँ पे देखिए क्या है, ये सोलह एक्स है और ये चार एक्स है, तो सोलह चार बीस एक्स माइनस थ्री बटे फोर। अब देखिए क्या करेंगे हम, यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, यानी यहाँ का जो अंश है फाइव एक्स माइनस वन इसका गुणा चार में करेंगे और तीन का गुणा बीस एक्स माइनस थ्री में करेंगे, ठीक है। तो आइए गुणा कर लेते हैं। तो मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ गुणा करके, चार का गुणा पाँच एक्स में करेंगे तो क्या होगा, पाँच चौको बीस एक्स माइनस और एक चार का गुणा माइनस एक में तो माइनस चार। इसी तरीके से आप तीन का गुणा कर दीजिए तो बीस तिहाई साठ एक्स माइनस तीन तरीके नौ। अब देखिए ये साठ ज़्यादा है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, बीस को साठ की तरफ लेके आएंगे, ठीक है। और यहाँ पे देखिए माइनस चार है और ये माइनस नाइन है तो इस तरफ लेके आएंगे तो यहाँ पे प्लस नाइन हो जाएगा और ये साठ एक्स और बीस एक्स को इधर लाएंगे, ठीक है, तो बीस एक्स। अब ये हो गया। अब इसको देखिए हम कैसे लिख सकते हैं, साठ में से बीस गया चालीस एक्स, तो यहाँ पे हम लिख लेंगे चालीस एक्स बराबर, और देखिए ये माइनस फोर है और ये प्लस नाइन है तो नौ में से चार जाएगा तो पाँच हो जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ से हम अगर x की वैल्यू फाइंड आउट करें तो x की वैल्यू हो जाएगी पाँच बट्टे चालीस बराबर पाँच से इसको काट दीजिए, आठ बार में कटेगा, तो इस तरीके से हमें x की वैल्यू मिलेगी एक बट्टे आठ। ठीक, हमें पूछ क्या रहा है, हमें पूछ रहा है कि एट एक्स प्लस फाइव का मान पूछ रहा है। तो हमें क्या करना है, हमने सॉल्व करके निकाल लिया x की वैल्यू। अब x की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दीजिए तो eight into one upon eight plus five. अब देखिए एट से एट कट जाएगा, यहाँ पे बचेगा वन और ये प्लस फाइव, तो वन प्लस फाइव क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से हम ऐसे क्वेश्चन अगर आपको मिलते हैं तो इस तरीके से बहुत ही आसान तरीके से आप निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.